महें स्लाम अदिन खान और आप देख रहे हैं प्रहार टाइम मुम्रा में आज सुबा सुबा ही पिएफाई के दो सदस्यों को गिरफ्तार किया गया था आपको बता दे गिरफ्तार किये गए जो पिएफाई के सदस्य है मतीन शेखानी और दाउच शेख इन दोनों लोगों को आज ठाने कोर्ट में पेश किया गया था जहां कोर्ट ने इन्हें छोड़ने का आदेश दिया आपको बता दे कि पुलिस के मताबिक दोनों पिएफाई के सदस्यों पर आंदोलन और चड़क पर चक्का जाम करने और अन्यवारदातों को अंजाम देने की कोशिश करने वाले थे से ऐसा पुलिस का कहना है मगर कोर्ट में सुनवाई के दोरान दोनों तरफ के वकीलों की दलील सुनने के बाद खाने कोर्ट ने मतीन शेखाने और दाउद शेख को भविस्सी में किसी भी प्रकार की कानून बेवस्था ना खराब हो ऐसा अंडर्टेकिंग लेते हुए उन सब्सक्राइब करना है हमको ऐसा शक है कि फ्यूचर के लोग कोई प्रोटेस्ट वगरा कर सकते हैं इसके लिए इसके लिए इनका डिटेंशन मांगा ता 14 दिन का तो यह बात के लिए अप्लिकेशन किया इसके लिए हम उसको आपोस किया कि किसी इंसान की लिबर्टी को है नहीं कर सकते हैं अगर आपको किसी ने पूछा कि आपको क्या चाहिए आजादी चाहिए जिन्दगी चाहिए तो आप क्या चुनोंगे मैं आजादी चुनूंगा कि जिन्दगी मुझे मतलब लिए जिन्दगी आजाद नहीं है तो यह मसला आजादी का है आप किसी के आ प्राटों के लिए आज ये कारवाई थी, इसके पूरड में भी उन्हें आमदुरूली किया तो निकि उमर केसे दाथ में पूलिश नहीं है, उसको सेंट्रल गवर्मेंट नहीं किया है, तो यह कोई ओफिंस नहीं है लेकिन उन्हें प्याफाई के सदस समझ के उठाया गया पॉलिस के दिमाग में ऐसा शक था कि आगे जाके सारी चीजे हो सकते ही इसलिए उठाया गया उसके प्रोटेस्ट करने वाले हैं तो यह बता सकते हैं ऐसे इनका कोई भी नहीं है प्रोटेस्ट करना वगर एंका कुछ भी नहीं अंडरेक्टि दिया हुआ है उस चीज के को अ के शुठन कुछ या फोलीस के संचे के नोगा अर्ट सब्सक्राइब की हो सकता है इसलिए हुन खुल что है के डिए पिस्टेंशन लिए इसां प्र में लिए उन्हाने लिख़े लिखे दिया है क्या बाते लिखे गया हो किपने क्या इस्टम पर में आंडर ड़ोर्टि क दिया है इस टाइम पेपर की जरूत नहीं होती मैजिस्टेट के सामने अंडरेक्टिंग दिया जाता है